जय मसीह के दोस्तों, आज के स्वर्गीय मन्ना का भाग हमने लिया है नीति वचन की पुस्तक, उसका पहला अध्याय और उसका बीसवां, इक्कीसवां, बाईसवां और तेईसवां वचन। वचन कहता है, बुद्धि तो सड़क पर जोर से पुकारती है, वो चौराहों पर अपनी आवाज उठाती है, वो भीड़ से भरी सड़कों पर चिल्लाती है, वो नगर के फाटकों पर अपनी बातें करती है। हे भोले लोगों, तुम कब तक भोलेपन से मोह रखोगे और ठट्टा करने वालों, तुम कब तक ठट्टा करने में मजा लोगे, तथा हे मूर्खों, तुम कब तक ज्ञान से बैर रखोगे। यदि तुम मेरी डांट सुनकर मन फिराते तो मैं अपनी आत्मा तुम पर उड़ेलती, मैं तुम पर अपने वचन प्रकट करती। धन्यवाद पिता परमेश्वर, तेरे पवित्र समर्थी वचन अद्भुत है। दोस्तों, वचन हमें क्या बताता है? वचन हमें बताता है कि जब से परमेश्वर ने सृष्टि की रचना की तब से परमेश्वर चाहता है कि हम उसको समझें, हम उसको जानें। उसने अपनी बुद्धि के द्वारा इस संसार को बताना चाहा कि वो कौन है, वो कौन है जो तुमसे प्यार करता है, जो तुम्हें बताना चाहता है, जो तुम्हें जो तुम्हें चलाना चाहता है। नबियों के द्वारा उसने कई ज्ञान की बातें आप तक पहुंचाई, पवित्र शास्त्र के द्वारा उसने कई बातें पहुंचाई, लेकिन इंसान नहीं समझा। दोस्तों, Bible कहती है कि देखिए, आप महसूस करिए, चाहे आप परमेश्वर को नहीं जानते थे उस समय, आप अगर यीशु मसीह को नहीं जानते तब भी परमेश्वर आपसे प्यार करता था, तब भी परमेश्वर आपको आपको आगाह करने की, आपको आ, सही रास्ते पर चलाने की बात करता था। उसका उसका उसकी बुद्धि आपको बताती थी। चौराहे पे खड़े होकर Bible क्या कहती है, वचन कहता है कि बुद्धि, उसकी बुद्धि चौराहे पे खड़े होकर बोलती है कि तुझे क्या काम करना है, तुझे क्या गलत है, क्या सही है, तुझे किस रास्ते पर चलना है, तुझे किस रास्ते पर नहीं चलना है। आप सोचिए, जब आप प्रभु में नहीं थे, कई बार कई बार परमेश्वर की बुद्धि आपको बताती थी कि आपको गलत काम क्या करना है, तुम जो काम कर रहे हो वो गलत है, तुम जो काम कर रहे हो वो सही है। लेकिन हम संसार को देखकर चलते थे, हम संसार की बुद्धि को अपनाते थे और गलत काम करते थे और पाप करते थे। लेकिन परमेश्वर की बुद्धि हमेशा हमें बचाने का प्रयत्न करती थी, लेकिन हम उस बुद्धि को समझ नहीं सकते थे, हम उस बुद्धि को समझ नहीं सकते थे, उसकी उसकी शक्ति को हम पहचान नहीं पाते थे। क्यों? क्योंकि पाप हमारे मन में था, क्योंकि पाप के हम दास थे, हम परमेश्वर के दास नहीं थे। इसलिए परमेश्वर ने यीशु मसीह को भेजा, इसलिए यीशु मसीह आए, उन्होंने अपना लहू बहाया और अपने लहू से उस पाप को जो हमारे अंदर था उसको निकाल कर बाहर कर दिया। अब जब परमेश्वर की बुद्धि हमें बताती है कि हमें क्या करना है, तो वो शक्ति जो परमेश्वर की हमारे अंदर है, वो आत्मा जो परमेश्वर की हमारे अंदर है, उसकी सहायता से हम परमेश्वर के वो काम कर बैठते हैं, हम परमेश्वर की वो आशीषों को पाते हैं और पाने के बाद हम अचंभा करते हैं कि अरे हमारा जीवन कैसा बदल गया, अरे हमारी शांति कैसे मिल गई, अरे हमें कैसे सो सफलता मिल रही है, क्योंकि परमेश्वर की बुद्धि के द्वारा हम काम करते हैं।
हम परमेश्वर की बुद्धि को पहचानने लगे हैं, हम परमेश्वर की बुद्धि की आवाज को सुनने लगे हैं, हम परमेश्वर की बुद्धि के साथ चलने लगे हैं। इसलिए मेरे भाई, मेरे दोस्त, बहुत जरूरी है कि हम उस बुद्धि को पहचानें, उसकी आवाज को पहचानें। वो हर पल, वो हर पल हमारे साथ है, वो हर पल हमें बताती है हमें क्या गलत, हम क्या गलत कर रहे हैं, हम क्या सही कर रहे हैं। तो दोस्तों, एज ए विश्वासी, एज ए मसीही, जब हम उस, जब हम मसीह हित की जिंदगी गुजारते हैं, तब भी आज भी हमें आवाज सुनने की जरूरत है, आज भी हमें समझने की जरूरत है। आज भी कई बार हम बहक जाते हैं, कई बार संसार हम में आ जाता है, कई बार वो जो संसार हम में आता है वो हमें बहकाता है आपका शैतान के द्वारा, लेकिन हमें पूरी तरीके से नियंत्रण रखकर, पूरी तरीके से आत्मसात होकर, पूरी तरीके से परमेश्वर की आवाज सुनने में अपने आप को लगाना, अपने आप को लगाना, ताकि हम उसके सही रास्ते पर चल के। यही तो परमेश्वर चाहता है। इसलिए परमेश्वर चाहता है कि तुम मेरी बाट जो, इसलिए परमेश्वर चाहता है तुम मेरी प्रतीक्षा करो, क्योंकि जब हम प्रतीक्षा करेंगे तो हम उसके आने पर, उसके होने पर कान लगाएंगे। जब हम उसकी बाट जोहेंगे तो हम उसके, उसके होने पर, उसके आने पर, उसकी बातों पर, उसके वचन पर अपना कान लगाएंगे। और जब हम उसके वचन पर अपना कान लगाएंगे तो हम उस बुद्धि के द्वारा जो उसकी है, अद्भुत और हम अचंभित कार्य करेंगे। हम ऐसे कार्य करेंगे जिसके बारे में हमने कभी सोचा नहीं होगा। हमारे द्वारा ऐसे ऐसे काम हो जाएंगे जो हमने कभी सोचा नहीं होगा। हम किसी के लिए प्रार्थना करेंगे कि उसकी आंखें खुल जाएंगी, हम किसी के लिए प्रार्थना करेंगे उसके कान खुल जाएंगे, हम मुर्दों के लिए प्रार्थना करेंगे मुर्दे जिंदा हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि हमने अपना कान परमेश्वर पर लगाया हुआ है, क्योंकि हमने अपना कान उसके वचन पर लगाया हुआ है, क्योंकि हमने अपना कान उसकी बुद्धि पर लगाया हुआ है। इसलिए मेरे दोस्तों, जैसा हमारा संबंध गहरा होगा परमेश्वर के साथ, तो परमेश्वर का आशीष, परमेश्वर की शक्ति हमारे जीवन में काम करेगी। आइए दोस्तों, हम अहद करते हैं, वाचा बांधते हैं कि आज से हर पल, हर क्षण हम उसकी बुद्धि पे अपना कान लगाएंगे, ताकि क्या वो कह रहा है, वो क्या चाहता है हमसे, वो क्यों चाहता है हमसे, हम वही करेंगे जो वो हमसे चाहता है। आइए प्रार्थना करते हैं। धन्यवाद पिता परमेश्वर, तेरे पवित्र सामर्थ्य नाम में अद्भुत शिफा है, हम धन्यवाद देते हैं। प्रार्थना आपके पुत्र यीशु मसीह के नाम से करते हैं। सुनने वाले हर भाई बहन के लिए आशीष और सुख और चंगाई मांगते हैं। आमीन, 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 आमीन।